गीत माटी मानुष की इस कड़ी में हम आपको लेकर आए हैं Dehradoon के गढ़वाल की पहाड़ियों के बीच में बसा हुआ छोटा सा इलाका Lakhamandal. कोई भी संस्कृति, कोई भी समाज, कोई भी कुटुंब का तब तक विनाश नहीं हो सकता जब तक उसके अंदर का कोई अपना उसका कारण ना बने। ऐसा माना जाता है कि ये जगह Lakshagraha थी। Duryodhan ने पांडवों को जलाने के लिए यहाँ पर लाख महल बनवाया था। आज भी गुजरे दौर के उनके चिन्ह, मूर्तियाँ और स्पर्श पाए जाते हैं। आइए जानते हैं यहाँ के निवासियों से उस Lakshagraha और लाख महल के बारे में। मित्रों, मैं इस वक्त खड़ी हूँ Lakhamandal के shiva mandir में। इस गांव की और इस, अ, मंदिर की विशेषता ये है कि यहाँ हर जगह जगह पर आपको शिव की मूर्तियाँ देखने को मिलेंगी। हमारे साथ इस वक्त हैं Pandit Mahima Nand ji. Pandit Mahima Nand ji से हम जानने की कोशिश करेंगे कि वो इस मंदिर के बारे में बताएं हमें। नमस्कार Pandit ji.
नमस्कार।
Pandit ji, यहाँ की विशेषता और इस मंदिर के बारे में आप हमें कुछ बताएं।
हाँ जी, बताएंगे जी।
हम्म।
यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए इस देव भूमि स्थल से पूरे गांव के तरफ से आपको सबसे पहले तो नमस्कार है जी।
नमस्कार, धन्यवाद।
यहाँ पे 33 करोड़ देवी देवता है और सवा लाख लिंगों की स्थापना है और चार युग के लिंग है जो कि यहाँ पे आपके प्रांगण में विराजमान है। अंदर वाला शिवलिंग जो है जिसकी खोज गाय माता ने करी है। गाय माता यमुना पार से आती थी, मंदिर के अंदर जाके शिवलिंग के ऊपर दूध की धार गिर के अभिषेक पूजा करके परिक्रमा करती थी। तो इस मंदिर की खोज गाय माता ने करी है। महापार्वती जी के चरण अंदर हैं।
हम्म।
और ये लाल लिंग जो है ये त्रेता युग का है, जब रामचंद्र जी का अवतार हुआ था त्रेता युग में। ये हरा रंग, हरे रंग का लिंग जो है ये द्वापर का है, जब कृष्ण भगवान का अवतार हुआ था द्वापर युग में। और जो कलयुग का शिवलिंग है वो आगे है, जिसमें आप लोग जल का लोटा घेरेंगे और आपका प्रतिछाया उसके अंदर जो है साक्षात दिखाई देगी। और इस मंदिर पे ऊपर से लेकर के नीचे तक गाय माता के खूर के निशान भी मिलेंगे आपको।
खून के निशान, खून पैर के।
खूर के खूर के पैर के निशान, जो कि पार्वती माँ की शक्ति शिला पे, पत्थर शिला पे चरण उनके, और गाय माता की शक्ति गाय माता के पत्थर पे, हर पत्थर पे आपको पैर के निशान मिलेंगे। देखो आप,
जी जी, आप देख सकते हैं खूर के निशान
हाँ, पूरे मंदिर पे गाय के खूर के निशान मिलेंगे नीचे तक, हर पत्थर पे।
ऊपर से नीचे तक, हम्म, हर पत्थर पे। जी।
आगे हम लोग जब प्रांगण में जाएंगे तो महिषासुर मर्दिनी माँ के मंदिर में भी हम लोग जाएंगे और सब लोग वहाँ पे नमन करेंगे माता महिषासुर मर्दिनी माँ को।
Pandit ji, ये किसकी मूर्ति है?
बेटी, जब दक्ष राजा ने यज्ञ किया था तो शंकर भगवान को और सती माँ को, अपने बेटी और जवाई को उन्होंने यज्ञ में शामिल नहीं किया।
हम्म। हम्म। जी।
तो सारे तैतीस देवी, तैतीस करोड़ देवी देवता और पूरे दुनिया के राजा राजा लोग वहाँ पे यज्ञ में शामिल हुए और अपनी बेटी और जवाई को उन्होंने नहीं बुलाया दक्ष राजा ने।
हम्म।
तो सती माँ ने बोला, ये स्वामी जी मैं तो जरूर जाऊंगी, मेरे पिताजी के घर में तो यज्ञ हो रहा है।
हम्म। हम्म।
भगवान ने बोला, ये देवी मत जाओ, बिना बुलवाए जो है भगवान के घर में भी जाना नहीं चाहिए।
हम्म।
तो देवी ने नहीं माना, वो चले गई वहाँ पे यज्ञ में। वहाँ जाके उसको उसका बहुत बड़ा अपमान हुआ, हवन कुंड में कूद पड़ी, वो भस्म हुई।
हम्म।
शंकर भगवान ने अपने शरीर को मला और वीर और भद्र भगवान को पैदा किया। सतयुग में इनका रूप है वीर और भद्र। फिर त्रेता युग आया, रामचंद्र जी का अवतार। त्रेता युग में इनका रूप है जय और विजय। फिर द्वापर आया, कृष्ण भगवान का अवतार। द्वापर में इनका रूप है द्वार और पाल। अब ये कलयुग है, कलयुग में ये देव है, इसका हीरे मोती का मुकुट है, और ये दानव है, इसके खोपड़ी पे मसान का निशान है।
हम्म। हम्म।
आप देख सकते हैं इन चीज़ों को।
जी।
जो आदमी कोई इस इलाके में कोई चौबीस गांव की हमारी पट्टी थी, जिसको हम लोग बोंदूर पट्टी कहते हैं, तो चौबीस गांव के बीच में और उधर अटकाव द्वार बिसलाड़ के लोग कोई भी बड़े बड़े दिग्गज मरते थे तो उनकी डेड बॉडी यहाँ लाते थे और कुछ क्षण के लिए पंडित जी अपने घर से गंगा यमुना जल लेके आते थे और दूध का कटोरा थोड़ा भात लेके आते थे और मंत्र द्वारा उसमें जल का छीड़ा घेरा और वो जीवित हो जाता था। और पंडित जी अपने हाथ से उसको दूध भात खिलाता था और फिर वो दोबारा मोक्ष के लिए तैयार हो जाता था। जो ला का महल बनाया था कौरवों ने पांडवों को जलाने के लिए, वो ये जगह है। यहाँ से अंडरग्राउंड रास्ता है और नीचे आपको सड़क में एक गुफा मिलेगी, वो पांडवों की दुंद गुफा है।
हम्म। हम्म।
उसके अंदर से एक सुरंग केदारनाथ बद्रीनाथ के लिए है, जहाँ से पांडव लोग स्वर्ग लहनी गए, वैकुंठ धाम।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सामने जो ये बहुत बड़ी शिवलिंग है स्थापित की है, ये धर्मराज युधिष्ठिर महाराज ने अपने हाथों से इस शिवलिंग का, हाँ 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 आराम से इस शिवलिंग की स्थापित की थी। इस हाँ दे सकते हैं आप ऊपर,
आप देख सकते हैं ये शिवलिंग, ये शिवलिंग धर्मराज युधिष्ठिर ने अपने हाथों से स्थापित की है।
हाँ जी, आप ऊपर चले जाओ और भगवान के दरबार में माथा टेक लो। ये शिवलिंग धर्मराज युधिष्ठिर महाराज पांचों भाई पांडव लोग यहाँ आए थे, उन्होंने इस शिवलिंग की स्थापना धर्मराज युधिष्ठिर महाराज ने अपने हाथों से करी है।
हम्म।
और ये चारों तरफ चार मठ हैं, इनके ऊपर छोटी छोटी शिवलिंग थी, वो स्टोर में रख दी क्योंकि यहाँ पे कुछ बार गड़बड़ हो गया था मामला। तो ये भीम है, ये अर्जुन है, ये सहदेव है, ये नकुल है, ये चारों भाई बड़े भाई की रक्षा के लिए तैनात हैं, चौबीस घंटे तैयार रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसको धर्मराज युधिष्ठिर महाराज शिवलिंग के नाम से कहलाते हैं। इसके एक परिक्रमा करने से जन्म जन्म के सारे पाप, आठ जन्म के सात जन्म के पाप सारे खंडित हो जाते हैं। एक परिम-, कर, एक परिक्रमा करने से इस शिवलिंग की आठ जन्मों का पितृदेवताओं का उद्धार होता है।
आप देख सकते हैं कैसे चारों तरफ मठ बने हुए हैं चारों भाइयों के। चारों भाइयों ने अपने हाथों से बनाई हुई शिवलिंग को इन मठों पे रखा है।
सबसे पहले यहाँ पे ऐसा है जैसा दूध और घी की गंगा बह रही है आपके गोद में, आपके मुंह में। और यहाँ से सामने फिर जमुना जी दिखती है बिल्कुल सामने, और फिर यहाँ से फिर हिमालय भी दिखता है यहाँ पे, जहाँ पे बंदर पूंछ भी है, और चारों धाम की यात्रा उसी हिमालय में होती रहती है। तो यहाँ से इस मंदिर के प्रांगण से जहाँ से जमुना जी के दर्शन होंगे वहाँ से हिमालय के नहीं होंगे, और जहाँ से हिमालय के होंगे वहाँ से जमुना जी के दर्शन नहीं होंगे। और सामने सुबह के टाइम जो है पूरब से सूर्य भगवान के दर्शन भी होते हैं।
तो पंडित जी, कितनी दूर दूर से श्रद्धालु यहाँ पे दर्शन के लिए आते हैं?
यहाँ पे पूरे पूरे भारत के लोग तो जी आते आते हैं, पर विश्व के लोग भी यहाँ पे दर्शन कर, करने आते हैं।
तो कोई त्योहार जैसे शिवरात्रि पे तो यहाँ पे बहुत धूमधाम से शिवरात्रि मनाई जाती होगी।
हाँ, शिवरात्रि में भी बहुत धूमधाम से मे, मेला होता है।
हम्म।
और यहाँ पे एक बड़ा मेला यहाँ पे 15 अप्रैल तीन गति बैसाखी का जो मेला लगता है यहाँ पे, वो पूरे भारत का सबसे पहला मेला लगता है यहाँ पे।
हम्म।
उसके बाद फिर पूरे देश में हमारे फिर मेले मेले होते हैं साल भर तक, और चारों धाम के कपाट फिर इसके बाद खुलेंगे।
हम्म।
जब यहाँ पे शुरू मेला हो जाएगा उसके बाद जो है चारों धाम के कपाट उसके बाद खुलेंगे और पूरे देश में फिर मेले मेले होते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ पंडित जी, रस्त की काली माँ के बारे में थोड़ा सा बताएं।
ये काली माता रास्ते की इसलिए है कि यहाँ पे चार रास्ते हैं चारों तरफ, तो इसको चौराही कहते हैं हिंदी में, और हमारे पहाड़ी क्षेत्र में कहते हैं इसको चौबट्टा।
हम्म।
तो ये रास्ते की काली माँ है, ये रास्तों की रक्षा करने वाली माता है।
हम्म।
जैसी आपकी टीम आ रखी है, बाहर से यात्रीगण आते हैं, अतिथि लोग आते हैं, तो यहाँ पे माता टेकते हैं, तो रास्ते की काली माँ उनकी रास्तों की रक्षा करने के लिए 24 घंटे तैयार हैं।
हम्म। आप देख सकते हैं रस्त की माँ को जो आने जाने वाले यात्रियों को बताती हैं कि किस तरफ जाना है, किस तरफ नहीं जाना है। जितने भी यहाँ रास्ते हैं उनकी रक्षा करती हैं। अब पंडित जी, कौन सी माता है?
ये हैजा काली माँ है जी।
हम्म।
इसकी पूजा करने से, इसके दर्शन करने से ये सारी बीमारी जैसी उल्टी दस्त होती है तो ये इसको हैजा की बीमारी कहते हैं इलाके में, और ये पूरे शहर में पूरे गांव में फैल जाती है। तो इस पूजा करने से हम हम लोग इसकी पूजा करते हैं तो सब लोग जो है सारी बीमारी खंडित हो जाती है इस भग माता जी की पूजा करने से। ये माता खप्पर वाली माता भी है और महाकाली माता भी है। इसके जो औजार हैं ये प्राचीन हैं यहाँ पे।
मित्रों, आप देख सकते हैं कि हैजा काली माता इसलिए पूजी जाती हैं। अगर गांव में किसी को हैजा या कोई बीमारी हो जाए तो वो माँ के दर्शन करने आते हैं और उनकी जो भी परेशानी होती है वो अपने आप दूर हो जाती है। इन्हें प्राचीन काली माता भी कहते हैं। आप देख सकते हैं ये जो औजार हैं ये बहुत ही प्राचीन है।
ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधि पुष्टिवर्धनम पूर्वारुकमे वंदनात् मृत्युर्मुक्षी महामृतात्। ओम नमो शिवाय नमो, ओम नमो शिवाय नमो, ओम नमो शिवाय नमो, ओम नमो शिवाय नमो, ओम नमो शिवाय नमो। ये भगवान जो है इसके दर्शन करने से, ये है पारदव शिवलिंग और अद्भुत शिवलिंग चिंता हरण महादेव। इसके दर्शन करने से आठ जन्म जन्म के पितृदेवताओं का उद्धार होता है। ये शिवलिंग जो है अष्टदलों के बीच में विराजमान है। इसके चारों तरफ आठ कोने हैं, आप इसको देख सकते हैं। ये आठ कोने के बीच में ये शिवलिंग विराजमान है। इसको अष्टदल शिवलिंग कहते हैं। और ये माता जो है, ये इसका रूप पार्वती माँ का भी है, सती माँ का भी है, दुर्गा माँ का भी है और गौरा माँ का भी है। इस माता के ऊपर जैसे आपकी हस्तरेखा है तो ऐसी भी इस पार्वती माँ की हस्तरेखा भी आप देख सकते हैं। ये भी प्राचीन है। ये देखो बनावट, ये इस शिवलिंग को निकल के करीबन पचास पैंतालीस साल जमीन के अंदर पहले ये गड़ा हुआ था। हम लोग उस समय छोटे थे, आठ दस साल के, हम प्राइमरी स्कूल में जाते थे और इसके ऊपर चल के जाते थे। तो यहाँ पे ये गौशाला आगे बन रहा था, तो एक हरि नाम का था, उसको सपना लगा और इसके चारों तरफ हमारे दादा लोग, जिनको हम लोग नाना भी कहते हैं और दादा भी कहते हैं, तो वो लोग जो है उसको सपने में आया है और उन्होंने बोला, बहुत लंबे लंबे बालों के, बहुत लंबे लंबे जटों के, वो चारों तरफ चार बूढ़े हमारे दादा लोग बैठे थे। उन्होंने उस हरि नाम के कारपेंटर को कहा है कि अरे हरि नाम के कारपेंटर, आप लोग गांव में बताओ और हमारा प्रचार करो, हमको ऊपर निकालो, हम ज़मीन के अंदर गड़े हुए हैं और हमारे ऊपर टट्टी पेशाब जो है दुनिया के लोग करते हैं और हमारा उत्थान कर दो, जिससे कि हम लोग हमारी पूजा करेंगे इस मृत्युलोक में। हम लोग ज़मीन के अंदर हैं। तो उसकी जब नींद खुली हरि नाम की मिस्त्री का, तो उसको अचंभा हुआ। उस वो छह भाई थे, वो दूसरे रात यहाँ पे औजार लेके वो लोग आए हैं और उन्होंने यहाँ पे खुदाई करी है और खुदाई करते करते माता जी का पहले जलेरी लगी और माता जी की जलेरी के दर्शन करते ही फिर भगवान शंकर भगवान शिवलिंग प्रकट हुआ। इसको अद्भुत शिवलिंग के नाम से कहलाते हैं और पार्थिव शिवलिंग इसलिए कहते हैं, इसके अंदर जो है सारी दुनिया का जितने लोग यहाँ आते हैं, पशु है, चिंटी है, इंसान है, जो भी कोई आते हैं, रात दिन इसके अंदर जो है प्रति आपकी प्रतिछाया दिखेगी। से कोई अंधेरे में आएँगे तभी कुछ ना कुछ जरूर दिखेगी। जिसके अंदर तन मन धन से इस भगवान के प्रति ध्यान है तो वो उसका कल्याण भगवान करने वाला है।
शंकराचार्य यहाँ आए हैं जी और उन्होंने भी बताया और व्यास लोगों ने भी बताया है कि यहाँ पे ये गुफा जो है इसमें शिव और पार्वती माँ ने तप किया है। प्राचीन गुफा है।
Pandit ji, इस गांव की प्राचीनता, विशेषता और यहाँ के महत्व के बारे में कुछ बताएं।
इस गांव का नाम जो पुराना नाम इस गांव का मोड़ा कहते हैं।
मोड़ा।
मोड़ा मोड़ा इसलिए कहते हैं कि यहाँ पे जो कोई आदमी मरता था उसकी डेड बॉडी जब यहाँ लाते थे तो वो कुछ क्षण के लिए वो जीवित होता था, तो इसका नाम जो है यहाँ पे प्राचीन नाम जो है यहाँ का मोड़ा कहते हैं।
हम्म।
और जो ये सामने जहाँ पे हम इस समय बैठे हैं, यहाँ पे अभिषेक जो जितने भी ये निकले हैं ये 2007 में खुदाई में निकले और यहाँ पे अनेक खेतों में हल लगाते समय और गांव में कोई मकान की बुनियाद बनाते हैं, कोई मकान बनाते हैं, लेटरिन गड्ढा बनाते हैं, कोई भी काम कार्य करते हैं तो कुछ ना कुछ यहाँ पे शिवलिंग और शिव और पार्वती की मूर्ति यहाँ पे निकलती रहती है।
बैठे हैं।
वो सारी मूर्तियाँ हम लोग लाते हैं और मंदिर के प्रांगण में जो स्टोर बना हुआ है उसके अंदर फिर जमा कर देते हैं।
हम्म। जैसा कि आपने सुना कि आप मेरे चारों तरफ शिवलिंग देख सकते हैं। ये शिवलिंग खुदाइयों, रथ लगाने और हल लगाने और आ, मकान की नींव रखने के दौरान पाई गई हैं।
यहाँ पे जैसे आप लोग बाहर से आ रखे हैं और इस गांव में बाहर से बहुत अतिथि लोग आते हैं, वो पूछते रहते हैं कि पंडित जी इसके बारे में बताओ कि ये मंदिर कब से है, क्या है, कैसा है। तो यहाँ पे हम लोग जो है इस मंदिर में बैठ के और खड़े खड़े जो कोई बात करनी होती है तो हमसे लोग बाग पूछते हैं। मैं इस मंदिर के बारे में बताते रहता हूँ। ये मंदिर जो है बताते हैं कि प्राचीन मंदिर है और इस गांव की जो लोग हैं ये सब जो है यमुना पार से आए हैं। वहाँ पे एक राजा रहता था, उसकी जब गाय आती थी तो उस गाय ने इस मंदिर की खोज करी है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी कथा ये प्राचीन से चल के आ रही है और आप लोगों के और हम लोगों के इस भगवान के दरबार में बैठ के हम लोग इस समय माता पार्वती माँ के और शंकर भगवान के गोद में दूध और घी की गंगा हम लोग पी रहे हैं।
हम्म। Pandit ji, फिर भी आपके हिसाब से ये मंदिर कितना पुराना है?
ये प्राचीन है बेटी। यहाँ पे सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग चारों युग की शिवलिंग पाई जाती है, जो कि सबसे बड़ा शिवलिंग जो है प्रांगण में खड़ा है विराजमान।
हम्म।
ये धर्मराज युधिष्ठिर महाराज ने इसकी स्थापना करी है और इसका शिवलिंग का जो मुंह है ये पश्चिम को है, पश्चिम को।
हम्म।
और जो द्वारपाल जो सामने खड़े हैं इनके मुंह भी पश्चिम को है। कहते हैं कि जो यमराज जो है उसका दरबार, उसका राज पश्चिम को है कि इसलिए इस शिवलिंग का मुंह धर्मराज युधिष्ठिर महाराज ने इस शिवलिंग की स्थापना पश्चिम को करी है।
हम्म। Pandit ji, इस गांव के बारे में हम थोड़ा सा और जानना चाहेंगे आपसे, यहाँ की महत्वता और यहाँ की गांव की विशेषताएं के बारे में हम थोड़ा सा और जानना चाहेंगे।
यहाँ के जो पुराने लोग थे हमारे इस गांव के, जैसे हम लोग थे, तो यहाँ पे पांडवों की प्रथा है, जैसे पांडवों की प्रथा, जैसे अभी पांच भाई है, चार भाई है और छह भाई है।
जी, पांडवों की। हम्म, हम्म।
इस जौनसार बावर के क्षेत्र में आज तो सारी सारी कथा, सारी प्राचीन चीज़ें सब ख़त्म कर दी है बच्चों ने। और यहाँ पे यहाँ पे जो हमारा पुराना इतिहास था, ये जैसे द्रौपदी पांच भाई पांडवों की एक धर्म पत्नी थी, वैसी ये जौनसार बावर में और उत्तरा में आपके ये रवाई घाटी में ये हमारी परंपरा पांडवों की प्रथा थी। यहाँ पे
हम्म। आ, Pandit ji, Lakshagraha के बारे में आप कुछ बताएं।
यहाँ पे पांडव लोग और कौरव लोग, ये दोनों कुंती माँ के पांडव लोग थे, पांच भाई, और कौरव लोग वो गंधारी के थे।
हम्म।
तो उन्होंने वो एक दादा के संतान पांडव लोग थे, एक बाप की संतान कौरव लोग थे। तो उन्होंने वो ऐसे एक ही बिरादरी के और एक ही माँ बाप की संतान कहलाते थे उनको। तो जैसे हमारे जौनसार बावर में वैसे ही पांडवों की प्रथा यहाँ पे थी। और यहाँ पे जो लाख का महल बनाया था तो कौरव लोगों ने उनको आदर के साथ उनको भोजन करने के लिए इस प्रांगण में जो ला का महल बनाया था उसमें बुलाया गया और उन उनको अंदर लेके महल के अंदर बैठाया और उनके सामने जैसे भोजन प्राप्त किया है वैसे ही उन्होंने बाहर से आग लगा दी और महल पे आग लगी तो उनके साथ पांच ब्राह्मण देवता भी बैठे थे।
हम्म। हम्म।
तो धर्मराज युधिष्ठिर महाराज ने कहा कि हे कुंती माता, अब तो हम लोग इसमें जल जाएंगे और हम हमारा कोई नाम निशान नहीं रहेगा।
हम्म।
कुंती माता अपनी धर्म की जड़ जो है पैदा करो। और कुंती माँ ने इंद्र महाराज को याद किया और इंद्र महाराज ने विदुर को और चूहों की सभा भेजी है और उन्होंने यहाँ से सुरंग बनाई और आपके मंदिर के प्रांगण से, मंदिर के जहाँ पे Lakshagraha बनाया था वहाँ से मैं जो पांडवों की धुंध गुफा है वहाँ से करीबन एक डेढ़ किलोमीटर दूर है सड़क पे, वो है पांडवों की धुंध गुफा।
हम्म।
और पांडव लोग उस गुफा पे निकले और वो बच गए और उस गुफा के अंदर से एक सुरंग केदारनाथ बद्रीनाथ के लिए है जहाँ से पांडव लोग स्वर्ग लेने गए वैकुंठ धाम। और उस गुफा के अंदर से कई सुरंगें मैं अभी आपके साथ वहाँ जब आऊँगा तो मैं दिखाऊंगा, उसके अंदर में उस गुफा के अंदर कई सुरंग ऐसी है कि जैसी भूल भुलैया के अंदर जाल बिछा हुआ है।
हम्म। मित्रों, अभी आपने सुना Lakshagraha के बारे में। अब हम आपको ले चलते हैं धुंध गुफा की ओर। मैं इस वक्त खड़ी हूँ पांडवों के प्राचीन गुफा में। ऐसा कहा जाता है कि पांडव पूरे एक वर्ष तक यहाँ पर रहे और इस गुफा के भीतर एक स्वयंभू शिवलिंग है जिसके ऊपर निरंतर जल की धारा बहती रहती है।